Hi guys, what's up and welcome back to GC 3.0। क्या हालचाल मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, क्या चल रहा है? सब बढ़िया? चलो ग्रेट। सो, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे बकूड़ों, मेरे प्यारे गुलगुलों, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने आयोनिक रेडियस की बात की थी, यानी कि रेडियस रेशो की बात की थी, और रेडियस रेशो के बेसिस पर हमने ये पता लगा लिया था कि अगर एनायन का साइज कैटायन से बड़ा हो और अगर आपका रेडियस रेशो यानी radius of cation divided by radio, radius of anion अगर 0.225 से 0.414 के बीच में है, मतलब आपका कैटायन टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करेगा। 0.414 से 0.732 के बीच में है तो वो कैटायन ऑक्टाहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करेगा, और अगर 0.739 से 0.99 के बीच में है तो वो क्यूबिक वॉइड ऑक्यूपाई करेगा। और हम लोगों ने इस बेसिस पर कोऑर्डिनेशन नंबर निकालना भी सीख लिया था। टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करने वाले का कोऑर्डिनेशन नंबर 4 होगा, ऑक्टाहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करने वाले का कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होगा और क्यूबिक वाले का 8 होगा। आज हम लोग इस टॉपिक को थोड़ा आगे लेकर चलते हैं और आज हम लोग यहां पर हेडिंग डालेंगे types of crystalline structure. Types of crystalline या मैं कहूं crystal structures, types of crystal structures, यानी कि आपके जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर होते हैं ये बेसिकली कितने टाइप के होते हैं। सर इसका मतलब क्या, कुछ समझ में नहीं आया। देखो भाई, आयोनिक सॉलिड्स तो बहुत सारे होते हैं मार्केट में। सर कैसे? NaCl, CsCl, ZnS, CaCl2, MgCl2, है ना, फिर MnFe2O3, मतलब there are several types of ionic solid. ऐसा थोड़ी है कि आयोनिक सॉलिड सिर्फ NaCl type का होगा या सिर्फ KCl type का होगा। There are different type of ionic solids. तो गाइज हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, मोटे मोटे तौर पर हम लोग हमारे आयोनिक सॉलिड्स को अलग अलग टाइप से क्लासीफाई करेंगे। तो सबसे पहला जो क्लासिफिकेशन आएगा वो आएगा crystal structures, crystal structure of A B type, यानी आपके पास में जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर आ रहा है वो कौन से टाइप का आ रहा है, वो ए बी टाइप का आ रहा है। ए बी मतलब अगर ए कैटायन है तो बी एनायन है, कैटायन और एनायन, एक कैटायन एक anion, this type of structure is called as A B type. क्या ये चीज क्लियर हो गई मेरे प्यारे बच्चों? अब ध्यान से इस बात को समझना, ये ए बी टाइप के स्ट्रक्चर बेसिकली आपके तीन प्रकार के देखे जाते हैं। सबसे पहला structure is called as NaCl type crystal, NaCl type crystal. Second होता है आपका CsCl type structure, यानी कि आपका सीजियम क्लोराइड के जैसा स्ट्रक्चर। और तीसरा होता है मेरे प्यारे गुलजारी लालो, मेरे प्यारे प्यारे बकूड़ो, ZnS type structure. Sir यहां पर आपने टाइप क्यों लिखा? NaCl का जैसा स्ट्रक्चर है उसके जैसे और बहुत सारे स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं, उसके जैसे there are many type of structures. क्या यहां तक चीज समझ में आ गई? अच्छा, उसके लिए एक छोटा सा अपडेट ले लो। वैसे तो ये अपडेट आप लोगों के लिए नहीं है। अगर आप किसी एट, नाइन्थ और टेंथ के बच्चे को जानते हो जो अपना अर्ली फाउंडेशन बनाना चाहता है, जो आप लोगों ने शायद मिस कर दिया होगा, एट, नाइन्थ और टेंथ का बच्चा जो अपना अर्ली फाउंडेशन बनाना चाहता है जेई नीट जैसे एग्जाम्स के लिए, एनटीएसई ओलंपियाड्स के लिए, तो उसके लिए गाइस एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि मैंने अनअकैडमी पर एक कैटेगरी पर ज्वाइन किया है और वो कैटेगरी सिर्फ एट, नाइन्थ और टेंथ के बच्चों के लिए है, अर्ली फाउंडेशंस के लिए। उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। उन डिजायरेबल बच्चों के साथ, उन नीडी बच्चों के साथ जिनको उस चीज़ की नीड है, ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। अच्छा, तो ए बी टाइप में एक NaCl हो गया, एक सीजियम क्लोराइड हो गया, एक ZnS हो गया। अच्छा, तीनों के अंदर देखो ए बी, ए बी और ए बी टाइप है। अगर आप ए को कैटायन ले रहे हो तो ये कैटायन, ये कैटायन, ये कैटायन, और बी को एनायन ले रहे हो तो ये एनायन, ये एनायन और एनायन, दोनों का रेशियो वन इस टू वन, यानी ए बी टाइप में एक कैटायन और एक एनायन होता है। पहले अपन NaCl से पढ़ना शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, NaCl type के स्ट्रक्चर के अंदर एक बात ध्यान रखना, जो आपका क्लोरीन आयन होगा, chlorine ion occupy, chlorine ion occupies C C P lattice. ये क्या करेगा? सीसीपी लेटाइस ऑक्यूपाई करेगा। सर ये कैसी भाषा बोल रहे हो सर, सीसीपी लेटाइस का मतलब सर क्या होता है? अरे सीसीपी मतलब क्या? FCC, face centred unit cell. Face centre unit cell में आठ लेटाइस पॉइंट कॉर्नर्स पर और छह लेटाइस पॉइंट छह अपोजिट फेसेस पर होते हैं। बस सब जगह पर क्लोरीन दिखाई देगा। सर कैसे दिखाई देगा, क्या आप हमें इसको ड्रॉ करके बता सकते हैं? तो जी हाँ, मेरे प्यारे बच्चों के लिए मैं सब कुछ कर सकता हूँ। C L negative, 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 C L negative. ठीक है, इनको जरा अपन एक हाइपोथेटिकल लाइन से जोड़ लेते हैं गुलजारी लालों के लिए। ये अपन इनको एक हाइपोथेटिकल लाइन से जोड़ दिया। ये आपके आठ हाँ अब चलेगा, अब आया है इसके मुंह में खून। ये देखो, एक बार इस मार्कर को उल्टी कराने के बाद ससुर अभी भी बड़ा लाइट चल रहा है, क्या है? ठीक है, अच्छा उसके अलावा फेसेस, हाँ तो फेसेस पे भी लगा दो, Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative, ये छह अपोजिट फेसेस हो गए। ये पूरा पूरा आपका क्लोरीन ऑक्यूपाई करेगा। तो सर सोडियम कहाँ जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों जो आपका सोडियम आयन है, sodium ion occupies the octahedral voids, in fact all the octahedral voids. अब ऑक्टाहेड्रल वॉइड कहाँ होंगे सर? कुछ ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स तो एजेस पर होते हैं, तो एक Na यहाँ, Na, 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 ये एजेस हो गई। अच्छा उसके अलावा ये भी एज है, Na, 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 ना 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 ना, ये आपकी एजेस हो गई। उसके अलावा एक ऑक्टाहेड्रल वॉइड बॉडी के बिल्कुल बीचों बीच बनता है, तो एक Na positive यहाँ आ गया। मतलब ये है आपका रियल NaCl का स्ट्रक्चर। बट सर एक बात बताओ, अगर इतने सारे Na और इतने सारे Cl हैं तो फिर ये NaCl type कैसे? चलो क्लोरीन के लिए अपन बात करते हैं। क्लोरीन आयन कहाँ कहाँ है? आठ कॉर्नर पर एक कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन वन बाई एट, छः फेसेस पर एक फेस का कंट्रीब्यूशन वन बाई टू हो गया फोर। ठीक है, Na positive की बात करें, कितने ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स हैं? बारह ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स हैं एजेस पर, एक एज का कंट्रीब्यूशन वन बाय फोर प्लस एक बिल्कुल बॉडी के बीचों बीच है वन, तो ये हो गया फोर। यानी कि जब आपके पास में एक लेटाइस मिलेगा, जब आपके पास में एक जिसको बोलना चाहिए एक कंप्लीट यूनिट सेल मिलेगा, या एक कंप्लीट आपको जब क्रिस्टल लेटाइस मिलेगा, उसमें ये कुछ ऐसा दिखेगा N A four C L four, समझ रहे हो, four N A and four C L, जिसको आप सिंपल रेशो में ले जाओगे तब आपको समझ में आएगा कि एक एन ए पर एक सी एल है। क्या ये बात समझ में आ रही है? So this is the perfect example of NaCl structure. ये होता है NaCl structure. अब एक बात ध्यान रखना, इन फ्यूचर आपको हो सकता है जेई वगैरह में, नीट वगैरह में ऐसे सवाल आ जाए कि आपके पास में एक सॉलिड है, वो सॉलिड का NaCl type का स्ट्रक्चर है। तो अब आप घबराना मत, NaCl type के स्ट्रक्चर में सबसे पहली बात ध्यान रखना कि जो एनायन होता है वो CCP arrangement होता है। मतलब कौन सा यूनिट सेल होगा? ये FCC unit cell होगा बिना किसी दिक्कत के। और जो तुम्हारा कैटायन होगा वो हमेशा कौन सा वॉइड ऑक्यूपाई करेगा? वो हमेशा ऑक्टाहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करेगा।
अच्छा, इसका मतलब मैं ये भी लिख सकता हूँ कि यहाँ पर जो रेडियस रेशो होगा वो 0.225 से लेकर, नहीं क्योंकि ऑक्टाहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई कर रहा था, 0.414 से लेकर 0.732 के बीच में आपको यहाँ पर इनका रेडियस रेशो दिखाई देगा। मतलब जिसका भी रेडियस रेशो इनके बीच में है वो ये वाला अरेंजमेंट ऑक्यूपाई कर सकता है। अच्छा, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना निकल के आएगा? कोऑर्डिनेशन नंबर कितना निकल के आएगा बताओ? 4 6। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना निकल के आएगा? 6 निकल के आएगा, क्योंकि आप कौन सा वॉइड ऑक्यूपाई करवा रहे हो? ऑक्टाहेड्रल वॉइड, और ऑक्टाहेड्रल वॉइड का कोऑर्डिनेशन नंबर हमेशा कितना होता है? 6। आप लोग जानते भी हो, आप इससे एग्जाम्पल ले लो, एक फेस ये हो गया, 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 एक फेस पीछे वाला, एक फेस ये आगे वाला। ये छह फेसेस पे जो पार्टिकल्स हैं इनकी वजह से बीचों बीच एक कोऑर्डिनेशन, एक ऑक्टाहेड्रल वॉइड क्रिएट हुआ जिसमें सोडियम आकर बैठा। तो 1 2 3 4 5 और 6, ये 6 लोगों की वजह से यहाँ पर एक वॉइड बना जिसमें सोडियम आ गया। मतलब एक कैटायन 6 एनायन से और एक एनायन 6 कैटायन से यहाँ पर घिरा हुआ होता है। This is called as NaCl type structure. अच्छा, इसके अलावा इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमें याद करके रखने पड़ेंगे। तो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल याद करने का तरीका देखो, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम। पहले ऐसा लिख लो, LiCl, NaCl, KBr, RBI। अच्छा तरीका था, अच्छा तरीका था, कोई दिक्कत। उसके अलावा AgCl भी लिख सकते हो। मैं एक बार क्रॉस टैली करूंगा इस चीज़ को। हाँ बिल्कुल सही है। आप AgCl, in fact आप AgBr भी इस्तेमाल करोगे। AgBr मैं इसलिए देखने गया था क्योंकि ये PYQ में था कि इनका किसका NaCl type का स्ट्रक्चर होता है। बच्चे वहाँ पर कंफ्यूज होते हैं, लेकिन ये अगर आपने पढ़ लिया तो ये आपका काम खत्म। So this is NaCl type structure. जल्दी से इसको नोट करो, इसके बारे में हम लोगों ने सारी इन्फॉर्मेशन ले ली। फिर अपन आगे बढ़ते हैं और सेजियम क्लोराइड के स्ट्रक्चर की तरफ चलते हैं। फटाफट से मेरे प्यारे बच्चों नोट it down, ठीक है ना गाइस। अच्छा, दो तीन बातें मैं आपको बता दूं जो आपको याद रखना है, जैसे कि इस तरीके के टॉपिक में से जो सवाल आते हैं यूजुअली, तो पहला तो आपको ये एग्जाम्पल्स याद रखने, कोऑर्डिनेशन नंबर याद रखना है, रेडियस रेशो की रेंज याद रखनी है। और एक सवाल क्या आता है कि ये NaCl type का स्ट्रक्चर कौन सा होगा, तो आपको लोगों को याद रखना है भाई इसका CCP होता है। CCP बोले तो FCC, कौन सा यूनिट सेल बनाएगा? फेस सेंटर वाला बनाएगा। सोडियम ऑक्टाहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई कर रहा है, और एक यूनिट सेल में आपको टोटल चार इस टू चार एटम दिखाई देंगे।
ठीक है ना, कोई दिक्कत? चलिए ग्रेट। तो यहां पर NaCl का स्ट्रक्चर समझ लेने के बाद अब मैं आपको सेजियम क्लोराइड के स्ट्रक्चर की तरफ लेकर चलता हूं, ठीक है। चलो ग्रेट। प्यारे बच्चों ध्यान रखना, अगर आपका टारगेट जेई और नीट जैसी एग्जाम्स है तो बेटा जब पेपर का लेवल टफ होता है तब यहां से सवाल आते हैं। यूजुअली कई बार एडवांस में यहां से सवाल आते हैं, मेंस में तो हल्का फुल्का एज लेंथ पूछ ली, रेडियस पूछ लिया, एफसीसी लेटाइस है, बीसीसी है, फॉर्मूले के बेसिस पर, डेंसिटी के फॉर्मूले के बेसिस पर पूछ लिया। यहाँ पर कभी-कभी आपको एडवांस में फंसाया जाता है। चलो अब अपन सेजियम क्लोराइड की बात करें तो सबसे पहली बात क्या याद रखेंगे कि अगेन जो तुम्हारे Cl negative ions होंगे they occupy CCP, they occupy CCP position या सीसीपी लेटाइस। अब आप लोग सब जान गए, अरे सर नहीं, यहाँ पर सीसीपी लेटाइस नहीं होता, सॉरी, क्लोरीन आयन ऑक्यूपाइज वो तो ZnS में होता है। यहाँ पर आपका सिंपल क्यूबिक लेटाइस ऑक्यूपाई करेंगे, सिंपल क्यूबिक लेटाइस। अब सर सिंपल क्यूबिक लेटाइस का मतलब, मतलब आठ क्लोरीन के आयंस, आठ क्लोरीन के आयंस आप लोगों को आठ कॉर्नर्स पर दिखाई पड़ेंगे। क्या इसके अलावा और कुछ होगा? जी नहीं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होगा, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होगा। तो फिर सेजियम कहाँ जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरा प्रीवियस लेक्चर याद हो तो प्रीवियस लेक्चर में मैंने आप लोगों को सिखाया था कि जो आठ कॉर्नर के इस प्रकार जो पार्टिकल्स होते हैं, ये लोग मिलकर एक नए टाइप का, ये लोग मिलकर एक नए टाइप का वॉइड बनाते हैं जिसको क्यूबिक वॉइड बोला जाता है। कौन सा वॉइड बोला जाता है? Cubic void. तो यहां पर बिल्कुल बॉडी के बीचों बीच you will be observing a new void जिसको बोला जाता है क्यूबिक वॉइड, और यही क्यूबिक वॉइड तुम्हारा सेजियम आकर ऑक्यूपाई करता है। क्या ये बात समझ में आ गई? समझ में आ गई? Very good. तो यहां पर ध्यान रखिएगा कि सेजियम वाले केस में एक इंपॉर्टेंट फंडा वर्क करता है that caesium positive वाला जो तुम्हारा आयन होता है, it occupy the body centre Body centre cubic void, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि सेजियम यहाँ पर ऑक्यूपाई करता है। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? अब सर इसका नंबर कैसे पता लगाएंगे? भाई क्लोरीन आयंस की अगर मैं बात करूं तो आठ कॉर्नर्स हैं, सबका परसेंटेज कंट्रीब्यूशन वन बाय एट होता है, सॉरी एवरेज कंट्रीब्यूशन तो ये हो गया वन, और सेजियम पॉजिटिव बॉडी के बिल्कुल बीचों बीच है तो इसका कंट्रीब्यूशन भी वन हो गया। सो देयरफॉर CsCl one is to one के रेशो में आपका यहाँ पर प्रेजेंट होता है। कोई चिंता करने वाली कहीं से कहीं तक बात नहीं होती। अच्छा, अगर हम कोऑर्डिनेशन नंबर की बात करें तो यहाँ का कोऑर्डिनेशन नंबर एट is to eight का चलता है, एट इज टू एट। आप खुद देखो यहाँ पर एक सेजियम एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ से कवर्ड है, तो एक केटायन आठ एनायन से कवर्ड है, तो एट इज टू एट का यहाँ पर कोऑर्डिनेशन नंबर वर्क करता है। ये कुछ बेसिक बातें हो गई, ठीक है, कोई परेशानी इसके अंदर किसी प्रकार की। अच्छा, इसके सर एग्जाम्पल्स कैसे याद रखें, इसके एग्जाम्पल्स कैसे याद रखें? एग्जाम्पल देखो सिंपल सा है, C S C L, C S B R, C S I, फिर tellurium iodide, tellurium chloride and tellurium cyanide. Iodide नहीं होता, हाँ आयोडाइड, ब्रोमाइड एंड साइनाइड। तो ये कुछ इसके एग्जाम्पल्स होते हैं प्यारे प्यारे बच्चों जो आपको याद रखना है। देखो बड़ा इजी है, बड़ा इजी है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। सर रेडियस रेशो और बता दो प्लीज़, एक रेडियस रेशो और बता दो, ठीक है। तो सेजियम क्लोराइड का जो तुम्हारा रेडियस रेशो होगा वो zero point seven three two से लेकर ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन के बीच का होगा, ये इसका रेडियस रेशो है। ये अपन पिछली क्लास में भी सीख चुके हैं, तो I don't think कोई बड़ी परेशानी की बात है, कोई बड़ी परेशानी वाली इशू है। फटाफट से इसको नोट कर लो ताकि अपन यहाँ से फिर आगे बढ़ चलें। फटाफट याद करो, फटाफट नोट करो। कई बार जेई में सवाल पूछा गया था, वो मैं आपसे पूछ लेता हूँ। Caesium chloride ions have which kind of unit cells? Caesium chloride salt have which type of unit cells? Simple cubic unit cells. वहां पर ऑप्शन में एक नया वर्ड इस्तेमाल किया गया था, पीयूसी। बच्चे घबरा गए, बच्चे घबरा गए, फट गई। पीयूसी क्या होता है? पीयूसी तो पॉल्यूशन कंट्रोल सर्टिफिकेट सर, वो तो नहीं। अरे नारे मेरे बच्चे, primitive unit cell, primitive non primitive. हाँ, प्रिमिटिव मतलब जिसके सिर्फ आठ कॉर्नर पर आठ लेटाइस पॉइंट हो, दैट्स इट, ठीक है।
चलो नोट कर लिया, आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। अब फाइनली अपन अपने ZnS वाले को समझ लेते हैं कि ZnS वाले का क्या सिस्टम रहता है, ZnS वाले का क्या सीन रहता है, इसको भी समझ लेते हैं। ZnS वाले के अंदर मेरे प्यारे गुलजारी लालो, जो तुम्हारा S नेगेटिव आयन होता है, अगेन it occupies CCP। अच्छा, ये भी CCP, मतलब कौन सा अरेंजमेंट हो गया, FCC अरेंजमेंट हो गया। ओके, तो कैसे बनेगा सर, थोड़ा बता दो।
सर ए, मुझे जल्दी बताइए, मुझे एक्साइटमेंट हो रहा है। ये आप क्या बना रहे हैं? क्या आप इसे FCC बना रहे हैं? जी नहीं, हम इसे FCC बना रहे हैं। ओह वाह, ये तो बहुत अच्छा है।
ये तुम्हारे 8 कॉर्नर्स हो गए। अच्छा, 8 कॉर्नर्स के अलावा खोपड़े पे बना दो S नेगेटिव, फेस पर बना दो S negative, di negative, sorry S di negative, S di negative, S di negative पिछवाड़े और S di negative अगवाड़े, ये हो गया। उसके अलावा ZN di positive का क्या सिनेरियो होता है, तो ZN di positive ion जो होता है मेरे गुलजारी लालो, it occupies alternate, alternate tetrahedral void. Okay, alternate tetrahedral void. तो देखो अगर मैं S di negative की बात करूं तो ये 8 कॉर्नर पर है, एक का कंट्रीब्यूशन 1/8 है, तो ये 1 हो गया, ठीक है। अगर मैं ZN di positive की बात करूं तो बेटा एक बात समझना, एक बात समझना, there are 8 tetrahedral void in an FCC। अगर मैं एक FCC unit cell की बात करूं तो FCC unit cell का Z इफेक्टिव कितना होता है, 4। टेट्राहेड्रल वॉइड का फॉर्मूला क्या होता है, 2 इंटू एन, तो यहाँ पर यह हो जाएगा 2 इंटू 4 यानी कि 8। लेकिन मैंने क्या लिखवाया, ऑल्टरनेट, यानी अगर एक पर है तो दूसरे पर नहीं है, तीसरे पर है तो चौथे पर नहीं है, पांचवें पर है तो छठे पर नहीं है, सातवें पर है तो आठवें पर नहीं है। मतलब 8 का ऑल्टरनेट 4 होगा, 8 का ऑल्टरनेट 4 होगा। समझ रहे हो मेरे प्यारे बच्चों की नहीं समझ रहे हो? यस और no, are we getting the point? पक्का? कोई परेशानी, किसी भी तरीके की कोई दिक्कत? तो there are 4 tetrahedral voids which are occupied by Zn dipositive ion, ठीक है। अच्छा, अब जिंक के तो भैया 4 हो गए। सल्फर की अगर मैं बात करूं तो देखो 8 कॉर्नर्स मैंने बताए, अपन ने इसके अंदर एक चीज़ छोड़ दी जो मुझे अभी रिकॉल हुई, छः फेसेस पर भी तो है यार मेरे प्यारे बकूड़ो, और एक का कॉन्ट्रीब्यूशन वन बाई टू तो थ्री, तो टोटल आपके पास में चार सल्फर हो गए। और क्योंकि जिंक है, इसने क्या किया हुआ है, ऑल्टरनेटिंग टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करें, तो ऑल्टरनेट टेट्राहेड्रल वॉइड की वजह से जिंक भी हो गया फोर, तो फोर इज टू फोर हो गया। तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या बन गया, four. Z N four S four formula बन गया, जिसको जब आप सिंपल रेशो में लेकर जाओगे तो ZnS हो जाएगा। क्या बोलती पब्लिक, कितना आसान है। हाँ, और हम लोग जानते हैं टेट्राहेड्रल वॉइड कहाँ होता है, बॉडी डायगोनल्स पर। जैसे ये एक फ्रंट वाला है तो ये बैक वाला है, तो इनका जो डायगोनल बनेगा इस पर एक टेट्राहेड्रल वॉइड आ जाएगा। फिर एक ये बैक वाला है तो ये फ्रंट वाला है, इनके बॉडी डायगोनल पर एक आ जाएगा। फिर एक ये बैक वाला है तो ये फ्रंट वाला है, तो इसके ऊपर एक आ जाएगा। फिर एक ये बैक वाला है, ये फ्रंट वाला है, ये बॉडी डायगोनल है, एक इस पर आ जाएगा। तो ऐसे चार बॉडी डायगोनल पर एक एक टेट्राहेड्रल वॉइड बैठ जाएगा। तो ये तुम्हारा ZnS type का स्ट्रक्चर होता है। This is called as ZnS type का स्ट्रक्चर। ऑब्वियसली इसके अंदर भी फेस सेंटर यूनिट सेल बन रहा है, आपका एनायन CCP पर है और कैटायन आपका टेट्राहेड्रल वॉइड पर है। अच्छा, अगर कोई आपसे इसका रेडियस रेशियो पूछे तो ऑब्वियसली 0.225 से 0.414 के बीच में होगा, क्योंकि यहाँ पर टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई किए जा रहे हैं। That means यहाँ पर आपके कैटायन का साइज छोटा है, ये आपके कैटायन का साइज हो गया। अच्छा सर, इसके कुछ एग्जाम्पल्स बता दो। तो भाई इसके एग्जाम्पल्स CuCl है, CuBr है, CuI है, AgCl है, ये इसके कुछ और एग्जाम्पल है। ZnS के अलावा और भी कुछ एग्जाम्पल होते हैं जो आपके सामने मैंने लिख दिए, इसको नोट कर लो आराम से, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, है ना। AgI होगा, sorry this will be AgI, AgCl तो अपन ऑलरेडी लिख चुके हैं, नोट कर लो बच्चों। अब आपको मजा आने लगा होगा, अब आपको समझ में आने लग गई होगी चीज़ कि हाँ भाई अपन कर क्या रहे हैं। तो गाइज आपको मैंने यहाँ पर ए बी आयोनिक सॉलिड के तीन प्रकार पढ़ा है। ए बी आयोनिक सॉलिड के टाइप के, ए बी क्रिस्टल के तीन टाइप पढ़ा है, NaCl, CsCl और ZnS। इसके अंदर क्यूबिक वॉइड, इसके अंदर टेट्राहेड्रल वॉइड, इसके अंदर ऑक्टाहेड्रल वॉइड। इसका कोऑर्डिनेशन नंबर एट इस टू एट, इसका coordination number four is to four, इसका coordination number six is to six. इसमें टेट्राहेड्रल वॉइड केटायन ऑक्यूपाई कर रहा है ऑल्टरनेट, इसमें एक क्यूबिक वॉइड सेजियम ऑक्यूपाई कर रहा है, इसमें आपके ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स को ऑक्यूपाई कर रहा है आपका सोडियम, सारे ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स को। रेडियस रेशियो आपको पता ही है, सिर्फ इसके अंदर प्रिमिटिव यानी सिंपल यूनिट सेल का फॉर्मेशन होगा, बाकी इसमें और इसमें आपके फेस सेंटर यूनिट सेल का फॉर्मेशन होगा। बहुत बढ़िया, चलिए तो अब हम थोड़ा आगे चलते हैं और ये हो गया आपका फर्स्ट टाइप का, यानी कि आपके ए बी टाइप का।
अब हम लोग हमारे सेकेंड क्रिस्टल स्ट्रक्चर की तरफ चलते हैं जो ए बी टू टाइप के होंगे। So second type of crystal structure, second crystal structure, second crystal structure is A B two type, A B two type. अब ये ए बी टू टाइप क्या होता है? तो बेटा इसके अंदर आपको दो स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। एक देखने को मिलेगा आपको सी ए एफ टू टाइप का और दूसरा आपको देखने को मिलेगा N A two O type का। अब जरा सोचो इन दोनों में फर्क किस बात का है, सोचो इन दोनों के अंदर फर्क किस बात का है, किस बात का फर्क है सोचो। अच्छा एक बात मैं और बता दूं, खैर अभी आपको शायद पता नहीं होगा, हम लोग जब मेटलर्जी पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि Fluorite कहा जाता है इसको। This is called as fluorite. Calcium fluoride को कॉमनली Fluorite बोला जाता है जब ये ओर फॉर्म में होता है तो। इसको Antifluorite बोला जाएगा, यानी कि इसका उल्टा है। कोई बात नहीं, दोनों एक साथ समझेंगे, मज़ेदार तरीके से समझेंगे, समझ में आएगा। भाई दोनों ही ए बी टू टाइप के, A B two, A B two, A B two, दोनों ही सेम टाइप के हैं। लेकिन यहाँ पर देखो क्या होगा, मैं आपको बताऊं। यहाँ पर आपका जो कैल्शियम डायपॉजिटिव है ये ऑक्यूपाई करेगा आपके सीसीपी को, सीसीपी लेटाइस को। अब आप लोग सब जानते हैं सीसीपी लेटाइस क्या होता है, एफसीसी वाला, आठ कॉर्नर और छह फेस। लेकिन यहां पर उल्टा हो जाएगा, यहां पर आपका एनायन ऑक्यूपाई करेगा आपके सीसीपी लेटाइस को। समझ गए, दोनों में उल्टी चीज चल रही है। समझ रहे हो प्यारे प्यारे बच्चों, are you getting the point? यहां पर अगर मैं बात करूं एफ नेगेटिव की, तो आपके F negative will occupy all the tetrahedral void. Fluorine क्या करेगा, सारे टेट्राहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई कर लेगा। सर फ्लोरीन ने ऑक्टाहेड्रल क्यों नहीं करा? फ्लोरीन का साइज छोटा है, साइज छोटा है, हाँ इसलिए। यहां पर क्या होगा, यहां पर तुम्हारा सोडियम का साइज छोटा है तो ये ऑक्यूपाई कर लेगा आपके ऑल the tetrahedral void. अब यहां पर रेशो कैसे डेवलप होगा देखो, जब हम बात करेंगे कैल्शियम डायपॉजिटिव की तो ये आठ लेटाइस पॉइंट पर है और छः फेसेस पर है, तो आठ और एक डिवाइड होके वन हो गया और ये थ्री हो गया तो ये फोर हो गया। लेकिन जब मैं एफ नेगेटिव की बात करूंगा तो एफ नेगेटिव ने टोटल सारे टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई कर ले। कौन सा यूनिट सेल है? F C C. तो यहाँ पर टेट्राहेड्रल वॉइड का फॉर्मूला होगा two into N. F C C का जेड इफेक्टिव कितना होता है? F C C unit cell का जेड इफेक्टिव होता है फोर, तो ये जाएगा टू इंटू फोर यानी कि आठ।
तो यहाँ पर रेशो क्या हो गया, C A di positive is to F negative, इसका रेशो क्या हो गया फोर इज टू एट। तो this is the coordination number, ये कोऑर्डिनेशन नंबर भी हो गया मेरे प्यारे बच्चों, this is your coordination number. Similarly जब आप एन ए टू ओ की बात करोगे तो यहाँ पर तुम्हारा जो ऑक्सीजन है ओ नेगेटिव, इसने सी सी पी ऑक्यूपाई किया तो eight into one by eight plus six into one by two, ये हो जाएगा फोर। और जब तुम्हारे एन ए पॉजिटिव की बात करेंगे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे बकूड़ों, तो इसने भी टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करा है, ये भी सी सी पी है मतलब एफ सी सी है। अब तो इतना तो सबको समझ में आने लग गया होगा। तो एट, तो यहाँ पर N A positive is to O negative का यहाँ पर क्या बन रहा होगा, एट इज टू फोर। तो यहाँ का कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया एट इज टू फोर। खैर जब आप इसको सिंपल रेशियो में लेकर जाओगे सी ए फोर एफ एट को, तो ये सी ए एफ टू ही कहलाएगा। और जब आप इसको सिंपल रेशियो में लेके जाओगे एन ए एट ओ फोर को, तो ये ना टू ओ दिखेगा आपको। समझ रहे हो, है चीज़ बड़ी आसान, चिंता करने वाली कोई खास बात नहीं है। पर आपको क्या ये चीज़ समझ में आ गई, कोऑर्डिनेशन नंबर वगैरह सब कुछ समझ में आ गया, कोई परेशानी इसके अंदर किसी भी तरीके की, ठीक है, पक्की बात। तो एक आपके पास में एग्जाम्पल ये भी होता है, ठीक है। अच्छा, मेरे को इसमें कोई एग्जाम्पल लिखवाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन इसमें कुछ एग्जाम्पल्स लिखवा देता हूँ मैं। एक तो सी ए एफ टू आता है, एक सी ए सी एल टू आता है और एक बी ए एफ टू आता है, बी ए एफ टू, ठीक है। तो ये हो गए आपके ए बी टू टाइप के स्ट्रक्चर। जल्दी से इसको नोट करो, फिर अपन आगे चलते हैं। गाइस इसके अंदर आई I guess किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बहुत ईजी है, आपको समझ में आ गया, आपको मज़ा आ गया, नोट इट डाउन, ठीक है। अब दो और आपको फाइनल स्ट्रक्चर समझा दूं, फिर हमारा ये काम खत्म, फिर आ जाएगा हमको मज़ा, फिर हम लोग चलेंगे हमारे डिफेक्ट्स वगैरह की तरफ, जो कि अगेन आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे, लेकिन as of now this is not important for boards. सीधी बात, नो बकवास, क्लियर है। <laughs> चलो तीसरा एंड चौथा एक साथ पढ़ेंगे। पहला होता है स्पाइनल स्ट्रक्चर। क्या होता है स्पाइनल स्ट्रक्चर्स को बोलते हैं A B two O four type, A B two O four type. और तीसरा होता है invert spinel, invert spinel, invert spinel that is F E three O four type, ए बी टू पॉजिटिव है ना। अब यहां पर एक बात ध्यान रखना, ये जो ए होगा this A will be di positive, ये जो बी होगा it will be tri positive and O will be O di negative, ठीक है। इसको spinel and invert spinel structure हम लोग बोलने वाले हैं। अब कैसे ये बनेगा, किस प्रकार होगा, ध्यान से इसको देखने की कोशिश करना। सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, दोनों के अंदर ही, दोनों के अंदर ही सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, स्पाइनल में जो आपका ओ डाई नेगेटिव आयन होगा ना, ये आपके एफसीसी को ऑक्यूपाई करेगा। अब आप लोग सब जानते हैं एफसीसी को ऑक्यूपाई करेगा तो one by eight into eight, आठ corner, one by two into छः, छः फेसेस, चार ऑक्सीजन के आपको आयन मिल गए। Very good. अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पर ए डाई पॉजिटिव की, किसकी, ए डाई पॉजिटिव की, तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आप लोगों को एक बात ध्यान रखनी है कि क्योंकि ये छोटू है, डाई पॉजिटिव है, कम चार्ज है, हमें इसको टेट्राहेड्रल वॉइड में रखना पड़ेगा। तो it occupy one by fourth of tetrahedral void. अब मुझे एक बात बताओ, क्योंकि ये फेस सेंटर यूनिट सेल है, हम लोग सब जानते हैं फेस सेंटर यूनिट सेल का जेड इफेक्टिव होता है फोर, तो टेट्राहेड्रल वॉइड की वैल्यू होती है टू एन, यानी टू इंटू फोर यानी कि आठ, और ऑक्टाहेड्रल वॉइड की वैल्यू होती है एन यानी कि चार, तो नहीं, तो फिर ये one by eight of tetrahedral void को ऑक्यूपाई करेगा। तो वन बाय एट टेट्राहेड्रल वॉइड को इसने ऑक्यूपाई किया, टोटल टेट्राहेड्रल वॉइड यहाँ पर आठ है, यानी कि ये हो गया वन। उसके बाद जब हम बी डाई पॉजिटिव की तरफ चलेंगे तो ये half of the octahedral void को ऑक्यूपाई करेगा, half of the octahedral void. अब ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने हैं, चार, तो चार का आधा हो जाएगा दो, तो ये हो गया इसका नंबर। तो this is how you will get a spinel structure, A di positive is to B tri positive is to O di negative. A की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू एंड ऑक्सीजन की वैल्यू चार। This is the one is to two is to four का रेशो। इसके अगर कुछ एग्जाम्पल्स मैं डिस्कस करूं तो एक सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आता है M G A L two O four और एक Z N A L two O four. These are the best examples, और क्योंकि ये पिछले कई बार पूछे जा चुके हैं, I would suggest you all guys कि मेरे प्यारे बच्चों इसको प्लीज़ अच्छे से नोट कर लो। देखो इस प्रकार से स्पाइनल स्ट्रक्चर आपको मिलेगा, तो कोई चिंता करने वाली बात थी क्या इसके अंदर, है ना? अच्छे से सॉल्व हो गया ये, चलो बहुत बढ़िया।
आगे बढ़े, पक्का? चलिए अब हम लोग चलते हैं इनवर्ट स्पाइनल स्ट्रक्चर की तरफ। देखो एक बात मैं आपको आगे बढ़ने से पहले क्लैरिफाई कर दूं, this is called as mixed oxide. कैसा ऑक्साइड है प्यारे बच्चों? ये मिक्स्ड ऑक्साइड है। वैसे क्लास टेंथ में भी पढ़ते हैं, बट एक बार वापस समझा देता हूँ। इसके अंदर एक्चुअली इलेवेंथ में भी पढ़ाया जाता है, F E O and F E two O three का ये मिक्सचर होता है, तभी तो F E three O four बना। देखो तीन और एक चार ऑक्सीजन, दो और एक तीन आयरन। तो जब आप देखोगे तो इसमें इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू और इसमें इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री होता है, ठीक है। तो बेसिकली जब हम लोग इसका इन्वर्ट स्पाइनल स्ट्रक्चर जब हम इस तरीके के मिक्स्ड ऑक्साइड्स का बनाने जाएंगे तो हमें यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि ऑक्सीजन तो नो डाउट, ऑक्सीजन आयन तो तुम्हारा सीसीपी बनाएंगे, सीसीपी बोले तो एफसीसी का भाई, बिल्कुल सेम होता है। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है, एक एफ ई डाई पॉजिटिव की, एक एफ ई ट्राई पॉजिटिव की, मतलब आपको इन तीनों की पोजीशन यहाँ पर देनी पड़ेगी, आपको यहाँ पर तीन पोजीशंस यहाँ पर सप्लाई करनी पड़ेगी। क्या ये बात समझ में आ गई? ठीक है, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? पक्का? ध्यान से एक बार देख लो, कोई अगर परेशानी आ रही हो तो आप लोग इसको पॉइंट आउट कर लो, बाकी कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, ठीक है। आगे बढ़े। अच्छा, यहां पर एफ ई डाई पॉजिटिव कहाँ बैठेगा? देखो सिंपल सा लॉजिक लगाओ, एफ ई डाई पॉजिटिव एक बड़ा आयरन का आयन होगा, ट्राई पॉजिटिव थोड़ा छोटा हो जाएगा, बड़ा होगा तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड में बैठेगा, तो ये ऑक्यूपाई करेगा one by fourth of octahedral void. ये क्या करेगा? ये भी एक ऑक्यूपाई करेगा one by fourth of octahedral void, और ये ऑक्यूपाई करेगा one by eight of tetrahedral void. यानी यहाँ पर एक ट्रिक याद रखना, ये जो तुम्हारे प्लस थ्री चार्ज वाले हैं ये दोनों ऑक्टाहेड्रल और टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करेंगे, लेकिन ये जो प्लस टू वाला है ये सिर्फ और सिर्फ ऑक्टाहेड्रल वॉइड ऑक्यूपाई करेगा। चलो तो अपन इसका इफेक्टिव नंबर निकाल लेते हैं। इसका तो आपको याद हो ही गया होगा फोर, जैसे इसका फोर था, क्योंकि इसने सीसीपी लगाया है तो आठ कॉर्नर पर होगा और छः फेसेस पर होगा, तो फोर हो गया। अच्छा, क्योंकि ये भी एक सीसीपी यानी कि एफसीसी टाइप का ही है, सीसीपी हो या एफसीसी हो, टेट्राहेड्रल वॉइड का नंबर आठ होगा, तो आठ टेट्राहेड्रल वॉइड में से इसने एक वन बाय एट पोजीशन ऑक्यूपाई करी, टोटल थे आठ, इसने ऑक्यूपाई करी वन बाय एट, यानी ये हो गया वन। टेट्राहेड्रल वॉइड कितने हैं? चार, नहीं ऑक्टाहेड्रल वॉइड सॉरी कितने हैं? चार, इसने ऑक्यूपाई करी वन बाय फोर तो वन, इसने ऑक्यूपाई करी वन बाय फोर तो वन। तो यहाँ पर रेशियो क्या हो गया? F E di positive is to F E tri positive is to O di negative. F E di positive कितना है? वन, एफ ई ट्राई पॉजिटिव कितना हो गया? वन प्लस वन टू, और ये कितना हो गया? फोर। तो रेशियो इसका हो गया one is to two is to four का। और कौन कौन से मिक्स्ड ऑक्साइड्स हैं जो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे?
ऑक्टाहेड्रल वॉइड चार होने की वजह से वन हो गया ना। अच्छा, एक तो आपको F E three O four देखने को मिलता है, और, और सोचो और कौन कौन से आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, P B three O four, very good, और सी यू थ्री ओ फोर, नहीं सी यू थ्री ओ फोर की जरूरत नहीं है, आप तो ये दोनों याद रखो, ये दोनों याद रखो, आपका काम परफेक्ट। तो गाइज विद दिस आप यहाँ पर देखो, हम लोगों ने बड़े आराम से सारे क्रिस्टल स्ट्रक्चर देखने की कोशिश करी है ना। अच्छा, M N three O four याद आ गया, लिख लो, भूल जाता हूं मैं पर याद आ गया। तो गाइज यहाँ पर आप देखो, हम लोगों ने आज types of crystal structures यहाँ पर देखने की कोशिश करी, इन्वर्ट स्पाइनल, स्पाइनल। देखो ये जेई और नीट वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बोर्ड वाला नहीं पूछता, लेकिन गाइस क्योंकि हम लोग जी सी थ्री पॉइंट ओ पढ़ रहे हैं, हम लोगों को पता है कि चीज़ों में, अम, हमें थोड़ा जेई और नीट लेवल पर भी जाना है, तो ये जो बातें जो मैंने कभी नहीं बताई ये अब बतानी ज़रूरी हैं। और ये मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि इनकी इंपॉर्टेंस आप लोगों को भी समझनी पड़ेगी, क्योंकि कभी उठकर कभी आपसे पूछ लिया गया तो फिर वहाँ पर आप लोगों को प्रॉब्लम ना आए, दैट्स वाई हम लोगों ने यहाँ पर इसे डिस्कस कर लिया। नाउ गाइज आई थिंक हर चीज़ आपको बड़े अच्छे तरीके से बड़े आराम से क्लियर हो गई है। तो अब हम हमारा आज का लेक्चर यहीं पर ख़त्म करते हैं। इसके आगे की बात यानी कि आपके डिफेक्ट्स इन सॉलिड, उनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी और उनकी electrical property, we will start in the next lecture. अब आप मान के चलो अगले दो लेक्चर में आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की क्लास यहीं ख़त्म करते हैं। That's all for today, bye bye and have a great day मेरे प्यारे बच्चों।